दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे आठवीं कक्षा के इतिहास हमारे अतीत भाग 3 का अध्याय 8, देसी जनता को सभ्य बनाना, राष्ट्र को शिक्षित करना। इस अध्याय में आप जानेंगे अंग्रेज शिक्षा को किस तरह देखते थे, यानी शिक्षा के संबंध में उनका नज़रिया क्या था। दूसरा ये कि शिक्षा किन कारणों से आवश्यक और महत्वपूर्ण होती है। साथ ही आप कुछ विशिष्ट शब्दों जैसे भाषाविद, मदरसा, वर्नाकुलर, प्राच्यवादी, इन शब्दों का अर्थ जानेंगे और विशेष अध्ययन के रूप में महान शिक्षाविद गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर और उनके शांति निकेतन के संबंध में इस अध्याय में पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का अध्याय, आठवीं कक्षा के इतिहास का अध्याय 8। दोस्तों पिछले अध्यायों में आप देख चुके हैं कि ब्रिटिश शासन के कारण यहाँ के राजाओं और नवाबों, किसानों और आदिवासियों पर किस तरह के प्रभाव पड़े थे। यानी राजा, नवाब, किसान और आदिवासी सभी ब्रिटिश शासन से किसी न किसी रूप में प्रभावित अवश्य हुए थे। और इस अध्याय में हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि इन चीज़ों से विद्यार्थियों के जीवन पर क्या असर पड़े। दोस्तों विद्यार्थियों के जीवन को समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि भारत में अंग्रेज केवल भू क्षेत्र पर विजय और आय पर नियंत्रण नहीं चाहते थे। उन्हें लगता था कि उनका एक सांस्कृतिक मिशन भी है और वे ये मानते थे कि उन्हें देसी समाज को सभ्य बनाना है। देसी समाज को सभ्य बनाने का मतलब ये कि यूरोपीय ब्रिटिश जाति अपने आप को सभ्य और भारतीय जातियों को बर्बर या असभ्य मानती थी, इसलिए वो अपना नैतिक कर्तव्य समझती थीं कि भारतीयों को सभ्य बनाया जाए, उनके रीति रिवाजों और मूल्यता, मूल्यों तथा मान्यताओं को बदलने का भी प्रयास उनके द्वारा किया जाता था। दोस्तों इसके लिए क्या-क्या बदलाव किए जा सकते थे? भारतीयों को शिक्षित और सभ्य बनाना अंग्रेजों की सोच के मुताबिक अच्छी प्रजा बनाने के लिए कौन से कदम उठाए जाने थे? अंग्रेजों के पास भी इन सब सवालों के कोई बने बनाए जवाब नहीं थे। इन सवालों पर कई दशक तक बहस चलती रही। यानी भारतीयों को किस प्रकार से जो है सभ्य बनाया जाए, उन्हें अपने सुसंगत या स्पष्ट प्रजा के रूप में उन्हें किस प्रकार से अपने ढंग से जीवन यापन करने या अपने ढंग से चलने के लिए उन्हें तैयार किया जाए, ये भी ब्रिटिश शासन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। आइए जानते हैं कि अंग्रेज जो थे वो शिक्षा को किस तरह देखते थे। दोस्तों शिक्षा के क्षेत्र में अंग्रेज क्या सोच रहे थे और शिक्षा के जो विचार हमें आज सहज सामान्य दिखाई देते हैं वे पिछले 200 सालों में किस तरह से विकसित हुए हैं, इस जांच पड़ताल के दौरान हम इस बात पर विचार करेंगे कि भारतीयों ने ब्रिटिश विचारों पर कैसी प्रतिक्रिया दी और इस बारे में अंग्रेजों के विचार किस तरह से विकसित हुए कि भारतीयों को कैसे पढ़ाया जाए।
प्राच्यवाद की परंपरा। तो प्राच्यवाद की परंपरा क्या है दोस्तों? सन सत्रह सौ तिरासी में विलियम जोन्स नाम के एक सज्जन कलकत्ता आए। नाम था विलियम जोन्स। सत्रह सौ तिरासी में वे कलकत्ता आए। उन्हें ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा स्थापित किए गए सुप्रीम कोर्ट में जूनियर जज के पद पर तैनात किया गया था। कानून का माहिर होने के साथ साथ विलियम जोन्स एक भाषाविद थे। तो भाषाविद क्या होता है दोस्तों? भाषाविद एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कई भाषाओं का जानकार या विद्यार्थी होता है। भाषा और विद, विद माने जानने वाला, तो अनेक भाषाओं को जानने वाला भाषाविद कहा जाता है। दोस्तों, विलियम जोन्स ऑक्सफोर्ड में ग्रीक और लैटिन का अध्ययन कर चुके थे। वे फ्रेंच और अंग्रेजी जानते थे और अपने एक दोस्त से अरबी सीखने के अलावा फारसी भी सीख चुके थे। यहाँ पर देखिए, विलियम जोन्स फारसी सीख रहे हैं, इस चित्र में दिखाया गया है। कलकत्ता में आने के बाद वे रोजाना घंटों संस्कृत विद्वानों के साथ बैठकर उनसे संस्कृत की बारीकियां, उसके व्याकरण और संस्कृत काव्यों का अध्ययन करने लगे और कुछ ही समय में उन्होंने कानून, दर्शन, धर्म, संस्कृति, राजनीति, नैतिकता, अंकगणित, चिकित्सा विज्ञान और अन्य विज्ञानों की प्राचीन भारतीय पुस्तकों का अध्ययन शुरू कर, शुरू कर दिया। दोस्तों, जोन्स ने ये पाया कि उस समय कलकत्ता में तैनात बहुत सारे अंग्रेज अफसर भी उनके जैसी दिलचस्पियां रखते थे। हेनरी थॉमस कोलब्रुक और नैथेनियल हालहेड भी भारतीय भाषाएं सीखकर संस्कृत और फारसी रचनाओं का अंग्रेजी में अनुवाद कर रहे थे और भारतीय की जो प्राचीन भारतीय विरासत थी उसको समझने के प्रयास में लगे हुए थे। तो दो नाम और भी महत्वपूर्ण है, देखिए, हेनरी थॉमस कोलब्रुक और नैथेनियल हालहेड। दोस्तों, प्राचीन भारतीय विरासत को समझने के प्रयास में जो लगे विचारक थे, इन लोगों ने साथ मिलकर, इन लोगों के साथ मिलकर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की और एशियाटिक रिसर्च नामक शोध पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया। दोस्तों, जोन्स और कोलब्रुक भारत के प्रति एक खास तरह का रवैया रखते थे। वे भारत को पश्चिम, भारत और पश्चिम दोनों की प्राचीन संस्कृतियों के प्रति गहरा आदर भाव रखते थे। दोस्तों, हेनरी थॉमस कोलब्रुक संस्कृत और हिंदुत्व के प्राचीन धार्मिक ग्रंथों के विद्वान थे। इनका यहाँ पर एक पाषाण चित्र दिया गया है। तो जोन्स और कोलब्रुक भारत के प्रति एक खास तरह का रवैया रखते थे। वे भारत और पश्चिम दोनों की प्राचीन संस्कृतियों के प्रति गहरा आदर भाव रखते थे। उनका मानना था कि भारतीय सभ्यता प्राचीन कला में अपने वैभव के शिखर पर थी, लेकिन बाद में उसका पतन होता चला गया। उनकी राय में भारत को समझने के लिए प्राचीन काल में लिखे गए यहाँ के पवित्र और कानूनी ग्रंथों को खोजना और समझना बहुत जरूरी था। उनका मानना था कि हिंदुओं और मुसलमानों के असली विचारों और कानूनों को इन्हीं रचनाओं के जरिए समझा जा सकता है और इन रचनाओं के पुनः अध्ययन से ही भारत के भावी विकास का आधार पैदा हो सकता है।
इस तरह से दोस्तों जोन्स और कोलब्रुक दोनों ही प्राचीन ग्रंथों को ढूंढने, उनकी व्याख्या करने, अनुवाद करने और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपने नतीजे पहुंचाने में जुट गए। उन्हें ये विश्वास था कि ये परियोजना या प्रोजेक्ट न केवल अंग्रेजों को भारतीय संस्कृति को सीखने में मदद देगी, बल्कि भारतीयों को भी अपनी विरासत को दोबारा अपनाने और अतीत के लुप्त वैभव को समझने में मदद करेगी। इस प्रक्रिया में अंग्रेज भारतीय संस्कृति के अभिभावक और मालिक दोनों की भूमिकाएं निभा रहे थे। तो एक देखिए महत्वपूर्ण कथन कि विलियम जोन्स और नॉर्थ कोलब्रुक के प्रयासों से ये हुआ कि प्रा-, उन्होंने प्राचीन भारतीय संस्कृत ग्रंथों की खोज की और उन्होंने ये सोचा, अपने विचारों के प्रचार प्रसार में ये सोचा कि इससे ब्रिटिशों को भारतीय संस्कृति सीखने में मदद मिलेगी और इसका जो दूसरा परिणाम ये होगा कि भारतीयों को भी अपनी प्राचीन विरासत या भव्य विरासत को दोबारा समझने में मदद मिलेगी। और इस प्रक्रिया में अंग्रेज भारतीय संस्कृति के अभिभावक और मालिक दोनों की भूमिका निभा रहे थे। दोस्तों, इन प्रयासों और विचारों से प्रभावित होकर कंपनी के बहुत सारे अधिकारियों ने दलील दी कि अंग्रेजों को पश्चिमी ज्ञान की बजाय भारतीय ज्ञान को ही प्रोत्साहन देना चाहिए और वे चाहते थे कि प्राचीन भारतीय ग्रंथों के अध्ययन को प्रोत्साहित करने और संस्कृत और फारसी साहित्य और काव्य पढ़ाने के लिए संस्थानों की स्थापना की जाए। इन अधिकारियों का ये भी मानना था कि हिंदुओं और मुसलमानों को वही पढ़ाया जाना चाहिए जिससे वे पहले ही परिचित हैं और जिसे वे आदर और महत्व देते हैं। उन्हें अनजाने विषयों की शिक्षा न दी जाए। इन अफसरों की राय में केवल तभी अंग्रेज देसी जनता का दिल जीत सकते हैं, केवल तभी अजनबी शासक अपनी प्रजा से आदर की उम्मीद रख सकते हैं। इस बात को ध्यान में रखते हुए दोस्तों 1781 में अरबी फारसी इस्लामिक कानून के अध्ययन को बढ़ावा देने के लिए कलकत्ता में एक मदरसा खोला गया। तो मदरसा क्या है? मदरसा सीखने के स्थान को अरबी भाषा में मदरसा कहा जाता है और यह किसी भी तरह का स्कूल या कॉलेज या कोई और भी संस्थान हो सकता है। तो 1781 में अरबी, फारसी और इस्लामिक कानून के अध्ययन के लिए कलकत्ता में एक मदरसा खोला गया और 1791 में बनारस में हिंदू कॉलेज की स्थापना की गई ताकि वहाँ प्राचीन संस्कृत ग्रंथों की शिक्षा दी जा सके और देश का शासन चलाने में मदद मिले। लेकिन कंपनी के सभी अफसर इन विचारों से सहमत नहीं थे। कुछ विचारक ये नहीं चाहते थे और कुछ ये चाहते थे कि बहुत सारे विचारक प्राच्यवादियों के कटु आलोचक भी थे। प्राच्यवादी क्या हैं दोस्तों? तो प्राच्यवादी एशिया की भाषा और संस्कृति का गहन ज्ञान रखने वाले लोगों को प्राच्यवादी या ओरिएंटलिस्ट कहा जाता है।
यहाँ पर देखिए एक चित्र दिया गया है, ये वारेन हेस्टिंग्स का स्मारक है। रिचर्ड वेस्टमाकोट 1830 में अब कोलकाता स्थित विक्टोरिया मेमोरियल में है। इस तस्वीर से पता चलता है दोस्तों कि भारत में ब्रिटिश सत्ता के बारे में प्राच्यवादी किस तरह से सोचते थे। यहाँ आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर हेस्टिंग्स की भव्य प्रतिमा है जो प्राच्यवादियों के भारी समर्थक थे। इसके एक तरफ पंडित और दूसरी तरफ नीचे बैठा हुआ मुंशी दिखाई दे रहा है। मुंशी क्या होता है दोस्तों, इसके बारे में अभी हम बात करेंगे। हेस्टिंग्स और अन्य प्राच्यवादी भारतीय विद्वानों से विभिन्न भारतीय सब भाषाएं सीखना चाहते थे, जिन्हें वह कई बार केवल बोलियां समझते और वर्नाकुलर का नाम देते थे। स्थानीय रीति रिवाजों और कानूनों के बारे में जानना चाहते थे और प्राचीन ग्रंथों के अनुवाद और व्याख्या करने में मदद चाहते थे। हेस्टिंग्स ने पहल करके कलकत्ता मदरसे की स्थापना की और उनका विश्वास था कि यहाँ के प्राचीन रीति रिवाज और यहाँ की ज्ञान संपदा ही भारत में ब्रिटिश शासन के आधार होने चाहिए। दोस्तों, मुंशी तो ऐसा व्यक्ति जो फारसी पढ़ना लिखना और पढ़ाना जानता हो उसे मुंशी कहा जाता है। और वर्नाकुलर शब्द जो है दोस्तों, ये शब्द आमतौर पर मानक भाषा से अलग किसी स्थानीय भाषा या बोली के लिए इस्तेमाल किया जाता है। भारत जैसे औपनिवेशिक देशों में अंग्रेज रोजमर्रा इस्तेमाल की स्थानीय भाषाओं और साम्राज्यवादी शासकों की भाषा अंग्रेजी के बीच फर्क को चिन्हित करने के लिए वर्नाकुलर शब्द का प्रयोग करते थे। एक प्रश्न है आपके लिए, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो था दोस्तों, ये कब लागू किया गया था और ये क्या था, इसके बारे में आपको कमेंट में बताना है। पूरब की जघन्य गलतियां। दोस्तों, 19वीं सदी की शुरुआत से ही बहुत सारे अंग्रेज अफसर शिक्षा के प्राच्यवादी दृष्टिकोण की आलोचना करने लगे थे। उनका मानना था कि पूर्वी समाजों का ज्ञान त्रुटियों से भरा हुआ और अवैज्ञानिक है। उनके मुताबिक पूर्वी साहित्य अगंभीर और सतही था, इसलिए उन्होंने दलील दी कि अंग्रेजों को अरबी और संस्कृत भाषा और साहित्य के अध्ययन को बढ़ावा देने पर इतना खर्च नहीं करना चाहिए। प्राच्यवादियों पर हमला करने वालों में जेम्स मिल प्रमुख थे। उनका विश्वास था कि अंग्रेजों को देसी जनता को खुश रखने और उनका दिल जीतने के लिए जनता की इच्छा के हिसाब से या उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते हुए शिक्षा नहीं दी जानी चाहिए। उनकी राय में शिक्षा के जरिए उपयोगी और व्यवहारिक चीज़ों का ज्ञान दिया जाना चाहिए। इसलिए भारतीयों को पूर्वी समाजों के काव्य और धार्मिक साहित्य के बजाय ये पढ़ाना जाना चाहिए कि पश्चिम में किस तरह की वैज्ञानिक और तकनीकी सफलताएं हासिल कर ली हैं। तो दो तरह के शिक्षा के क्षेत्र में या शिक्षा के विकास क्रम में दो तरह के विचारधाराओं वाले लोग थे, एक प्राच्यवादी और दूसरा ये कि पश्चिम के साहित्य, ज्ञान, विज्ञान और उनके तार्किकता को समझने वाले लोग। दोस्तों, 1830 के दशक तक प्राच्यवादियों का विरोध और तीखा हो गया था। थॉमस बैबिंगटन मैकाले इन आलोचकों में सबसे मुखर और प्रभावशाली विचारक थे।
वह भारत को असभ्य देश मानते थे। तो मैकाले जो था दोस्तों, ये भारत को असभ्य देश मानते थे और वह वह सभ्यता का पाठ पढ़ाना वो मानते थे कि ज़रूरी है। और मैकाले के मुताबिक पूर्वी ज्ञान की कोई शाखा इंग्लैंड की प्रगति के समकक्ष नहीं थी। मैकाले का कहना था कि एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय में केवल एक खाना ही भारत और अरब के समूचे देसी साहित्य के बराबर है। तो आप एक कथन है, ये देखिए एक स्टेटमेंट है मैकाले का, आप अलग से नोट कर लीजिएगा। मैकाले का कहना था कि एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय का केवल एक खाना या एक रैक ही भारत और अरब के समूचे देसी साहित्य के बराबर है। उनका तर्क ये था कि भारत में ब्रिटिश सरकार को प्राच्यवादी ज्ञान पर सरकारी पैसा बर्बाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे कोई फायदा नहीं होने वाला है। यहाँ पर देखिए ये चित्र जो है दोस्तों थॉमस बेबिंगटन मैकाले और उनके अध्ययन कक्ष का दिया गया है। गहन ऊर्जा और आवेशपूर्वक मैकाले ने अंग्रेजी भाषा सिखाने की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा कि अंग्रेजी के ज्ञान से भारतीयों को दुनिया की श्रेष्ठतम साहित्यिक कृतियाँ पढ़ने का मौका मिलेगा और यहाँ के लोग पश्चिमी विज्ञान और दर्शन के क्षेत्र में हुए विकास से अवगत हो पाएंगे। और इस प्रकार मैकाले का कहना था कि अंग्रेजी पढ़ाना लोगों को सभ्य बनाने, उनकी रुचियों, मूल्यों और संस्कृति को बदलने का रास्ता हो सकता है। मैकाले के मिनट्स या विवरण के आधार पर 1835 का अंग्रेजों का शिक्षा अधिनियम पारित किया गया और ये फैसला भी लिया गया कि अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम बनाया जाए और कलकत्ता मदरसे तथा बनारस संस्कृत कॉलेज जैसे प्राच्यवादी संस्थानों को प्रोत्साहन न दिया जाए। इन संस्थानों को अपने आप क्षरण का शिकार होते जा रहे अंधकार के मंदिरों की संज्ञा दी गई और अब स्कूलों के लिए भी अंग्रेजी पाठ्यपुस्तकें छपने लगी। दोस्तों, ज्ञानियों की भाषा ये यहाँ एक स्रोत है और अंग्रेजी पढ़ाने की ज़रूरत पर जोर देते हुए मैकाले ने ये कहा था कि सभी पक्ष इस बात पर सहमत दिखाई देते हैं कि देसी लोगों द्वारा आमतौर पर बोली जाने वाली बोलियों में न तो साहित्यिक जानकारियाँ होती हैं और न ही वैज्ञानिक। इसके अलावा ये बोलियाँ इतनी दरिद्र और रूखी हैं कि अगर किसी और स्रोत से उनको समृद्ध न बनाया जाए तो किसी भी मूल्यवान कृति का उसमें अनुवाद भी नहीं किया जा सकता। ये थॉमस बेबिंगटन मैकाले या टी बी मैकाले भारतीय शिक्षा के विषय में 2 फरवरी 1835 के विवरण या मिनट्स में उन्होंने कहा था कि अंग्रेजी ज्ञानियों की भाषा है। दोस्तों, व्यवसाय के लिए शिक्षा इस संबंध में देखते हैं तो अठारह सौ चौवन में ईस्ट इंडिया कंपनी के लंदन स्थित कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने भारतीय गवर्नर जनरल को शिक्षा के विषय में एक नोट भेजा। कंपनी के नियंत्रक मंडल या कंट्रोलर जो जो था नियंत्रक मंडल, उसके अध्यक्ष चार्ल्स वुड के नाम से जारी किए गए इस संदेश को वुड का नीति पत्र या वुड डिस्पैच के नाम से जाना जाता है। ये दस्तावेज या वुड डिस्पैच भारतीय इतिहास में शिक्षा के क्षेत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है और इस दस्तावेज में भारत में लागू की जाने वाली शिक्षा नीति की रूपरेखा स्पष्ट करते हुए एक बार फिर दोहराया गया कि प्राच्यवादी ज्ञान के स्थान पर यूरोपीय शिक्षा को अपनाने से कितने व्यवहारिक लाभ प्राप्त होंगे। इस दस्तावेज में यूरोपीय शिक्षा का एक व्यवहारिक लाभ आर्थिक क्षेत्र में बताया गया, यानी वुड डिस्पैच में शिक्षा को व्यावसायिक लाभ के रूप में आर्थिक क्षेत्र में बताया गया और ये कहा गया कि यूरोपीय शिक्षा के माध्यम से भारतीयों को व्यापार और वाणिज्य के विस्तार में होने वाले लाभों को समझने और देश के संसाधनों के विकास के महत्व को समझने में मदद मिलेगी और यदि उन्हें यूरोपीय जीवन शैली से अवगत कराया जाए तो उनकी रुचियों और आकांक्षाओं में भी बदलाव आएगा और ब्रिटिश वस्तुओं की मांग पैदा होगी, क्योंकि तब यहाँ के लोग यूरोप में बनी चीज़ों को अपनाना और खरीदना शुरू कर देंगे। तो जो शिक्षा थी या अंग्रेजी शिक्षा, उसके लिए ये माना गया कि व्यवसाय के लिए अंग्रेजी शिक्षा बहुत ही ज़रूरी है। वुड डिस्पैच में ये तर्क दिया गया था कि यूरोपीय शिक्षा से भारतीयों का नैतिक चरित्र उत्थान होगा और इससे वे ज़्यादा सत्यवादी और ईमानदार बन जाएंगे और फलस्वरूप कंपनी के पास भरोसेमंद कर्मचारियों की कमी नहीं रहेगी। और दस्तावेज के मुताबिक पूरब का साहित्य न केवल भयानक त्रुटियों से भरा पड़ा था, बल्कि यह लोगों में न तो काम के प्रति दायित्व और समर्पण का भाव पैदा कर सकता है और न शासन के लिए आवश्यक निपुणता पैदा कर सकता है। अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच के बाद अंग्रेजों ने कई अहम कदम उठाए। सरकारी शिक्षा विभागों का गठन किया गया ताकि शिक्षा संबंधी मामलों पर सरकार का नियंत्रण स्थापित किया जा सके। विश्वविद्यालयी शिक्षा की व्यवस्था विकसित करने के लिए भी कदम उठाए गए। और अठारह सौ सत्तावन में जब मेरठ और दिल्ली में सिपाही विद्रोह कर रहे थे तो उसी समय कलकत्ता, मद्रास और बम्बई विश्वविद्यालयों की स्थापना की जा रही थी और स्कूली शिक्षा प्रणाली में भी परिवर्तन के प्रयास किए गए। यूरोपीय ज्ञान के पक्ष में एक तर्क देखिए। अठारह सौ चौवन का जो वुड डिस्पैच था उसमें प्राच्यवादी ज्ञान का विरोध करने वालों की निर्णायक विजय का संकेत था। इसमें यह कहा गया था कि हम जोर देकर यह बात, हमें जोर देकर यह बात कहनी चाहिए कि भारत में हम जिस शिक्षा का प्रसार करना चाहते हैं उस शिक्षा का लक्ष्य यूरोप की श्रेष्ठतर कलाओं, सेवाओं, दर्शन और साहित्य यानी यूरोपीय ज्ञान का प्रसार करना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए उन्नीसवीं सदी में बम्बई विश्वविद्यालय का निर्माणाधीन ये चित्र दर्शाया गया है।
दोस्तों, नैतिक शिक्षा की मांग। 19वीं शताब्दी में भारत में सक्रिय ईसाई प्रचारकों ने व्यवहारिक शिक्षा के पक्ष में दिए जा रहे तर्कों का घोर विरोध किया। प्रचारकों का मानना था कि शिक्षा का उद्देश्य लोगों के नैतिक चरित्र में सुधार लाना और उनके नैतिकता का उत्थान करना होना है और ये नैतिकता का उत्थान केवल ईसाई शिक्षा के जरिए ही संभव है। 1813 तक ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में प्रचारक गतिविधियों के विरुद्ध थी। कंपनी को भय था कि प्रचारकों की गतिविधियों की वजह से स्थानीय जनता के बीच असंतोष पैदा होगा और भारत में अंग्रेजों की उपस्थिति को लोग शक की नज़र से देखेंगे। ब्रिटिश नियंत्रण वाले भूक्षेत्रों में अपनी संस्थाएं न खोल पाने की वजह से प्रचारकों ने अंततः श्रीरामपुर में अपना मिशन खोला। यह इलाका डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नियंत्रण में आता था और वर्ष 1800 में एक छापखाना लगाया गया या प्रिंटिंग प्रेस लगाया गया और 1818 में एक कॉलेज खोला गया। 19वीं सदी के दौरान पूरे भारत में प्रचारक स्कूल खोले गए, लेकिन अठारह सौ सत्तावन के बाद भारत की ब्रिटिश सरकार प्रचारक शिक्षा को प्रत्यक्ष सहायता देने में आनाकानी करने लगी थी। सरकार को ये लगता था कि स्थानीय रीति रिवाजों, व्यवहारों, मूल्य मान्यताओं और धार्मिक विचारों से किसी भी तरह की छेड़छाड़ देसी लोगों को भड़का सकती है। यहाँ पर देखिए, स्कॉटलैंड के ईसाई प्रचारक विलियम केरे, इनका चित्र दिया गया है जिसने श्रीरामपुर मिशन की स्थापना में मदद किया था। दोस्तों, यहाँ पर देखिए एक चित्र है कलकत्ता के पास हुगली नदी के तट पर स्थित श्रीरामपुर कॉलेज। बहुत ही सुंदर और भव्य इमारत बनाई गई थी श्रीरामपुर कॉलेज की। दोस्तों, स्थानीय पाठशालाओं का क्या हुआ? दोस्तों, स्थानीय पाठशालाएं या जैसे ग्रामीण टाइप की पाठशालाएं जो थीं अंग्रेजी शिक्षा के या अंग्रेजी शासन में, उनका क्या हुआ? दोस्तों, क्या आपको कुछ अंदाज या अनुभव है कि अंग्रेजों से पहले यहाँ बच्चों को किस तरह पढ़ाया जाता था? क्या आपने कभी सोचा है कि उस समय बच्चे स्कूल जाते भी थे या नहीं जाते थे, और अगर स्कूल थे तो ब्रिटिश शासन के तहत उनका क्या हुआ? यहाँ पर देखिए एक ग्रामीण पाठशाला का चित्र दिया गया है। फ्रांस फ्रांसवा साल्विन नामक डच पेंटर द्वारा बनाया गया यह चित्र है। फ्रांसवा अठारहवीं शताब्दी के आखिर में भारत आए थे और अपने चित्रों में उन्होंने लोगों के दैनिक जीवन को दर्शाने का प्रयास किया है। विलियम एडम की रिपोर्ट देखते हैं शिक्षा के संबंध में। दोस्तों, 1830 के दशक में स्कॉटलैंड से आए ईसाई प्रचारक विलियम एडम ने बंगाल और बिहार के जिलों का दौरा किया। कंपनी ने उन्हें देसी स्कूलों में शिक्षा की प्रगति पर रिपोर्ट तैयार करने का जिम्मा सौंपा था। एडम ने जो रिपोर्ट तैयार की वो अत्यंत ही दिलचस्प थी। एडम ने पाया कि बंगाल और बिहार में एक लाख से ज़्यादा पाठशालाएं हैं। ये बहुत छोटे-छोटे केंद्र थे जिनमें आमतौर पर 20 से ज़्यादा विद्यार्थी नहीं होते थे। फिर भी इन पाठशालाओं में पढ़ने वाले बच्चों की कुल संख्या काफ़ी बड़ी, यानी 20 लाख से भी ज़्यादा थी। ये पाठशालाएं संपन्न लोगों या स्थानीय समुदाय द्वारा चलाई जा रही थीं और कई पाठशालाएं स्वयं गुरु द्वारा, गुरु जी द्वारा ही प्रारंभ की गई थी। शिक्षा का तरीका काफ़ी लचीला था।
आज आप जिन चीज़ों को स्कूलों से उम्मीद करते थे उनमें कुछ चीज़ें उस समय की पाठशालाओं में भी मौजूद थीं। बच्चों की फीस निश्चित नहीं थी, छपी हुई किताबें नहीं होती थी, पाठशाला की इमारत अलग से नहीं बनाई जाती थी, बेंच और कुर्सियां नहीं थीं, ब्लैक बोर्ड नहीं होते थे और अलग से कक्षाएं लेने, बच्चों की हाजिरी लेने का कोई इंतजाम नहीं होता था। सालाना इम्तहान और नियमित समय सारणी जैसी कोई व्यवस्था नहीं थी। कुछ पाठशालाएं बरगद की छांव में ही चलती थीं, तो कई गांव की किसी दुकान या मंदिर के कोने या गुरु जी के घर पर ही बच्चों को पढ़ाया जाता था। बच्चों की फीस उनके माँ बाप की आमदनी से तय होती थी। अमीरों को ज़्यादा और गरीबों को कम फीस देनी पड़ती थी। शिक्षा मौखिक होती थी और क्या पढ़ाना है यह बात विद्यार्थियों की ज़रूरतों को देखते हुए गुरु ही जी ही तय करते थे। विद्यार्थियों को अलग कक्षाओं में नहीं बिठाया जाता था, सभी एक जगह एक साथ बैठते थे और अलग-अलग स्तर के विद्यार्थियों के साथ गुरु अलग-अलग बात कर लेते थे। एडम ने पाया कि यह लचीली प्रणाली स्थानीय आवश्यकताओं के लिए काफ़ी अनुकूल है। जैसे फसलों की कटाई के समय कक्षाएं बंद हो जाती थीं क्योंकि उस समय गांव के बच्चे प्राय खेतों में काम करने चले जाते थे। कटाई और अनाज निकल जाने के बाद पाठशाला दोबारा शुरू हो जाती थी। इसका परिणाम यह था कि साधारण काश्तकारों के बच्चे भी पढ़ाई कर सकते थे। नई दिनचर्या, नई नियम। दोस्तों, 19वीं सदी के मध्य एक कंपनी का ध्यान मुख्य रूप से उच्च शिक्षा पर था, इसलिए कंपनी ने स्थानीय पाठशालाओं के कामकाज में कभी ज़्यादा दखल नहीं दिया। अठारह सौ चौवन के बाद कंपनी ने देसी शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने का फैसला किया और कंपनी का मानना था कि इसके लिए भी मौजूदा व्यवस्था के भीतर ही बदलाव किए जा सकते हैं। कंपनी एक नई दिनचर्या और नए नियमों और नियमित निरीक्षणों के जरिए पाठशालाओं को व्यवस्थित करना चाहती थी। इसके लिए क्या किया जा सकता था, कंपनी ने क्या कदम उठाए? तो सबसे पहले कंपनी ने बहुत सारे पंडितों को सरकारी नौकरी पर रख लिया। इसमें से प्रत्येक पंडित को चार पांच स्कूलों की देखरेख का जिम्मा सौंपा जाता था। पंडितों का काम पाठशालाओं का दौरा करना और वहां अध्यापन की स्थितियों में सुधार लाना था। प्रत्येक गुरु को निर्देश दिया गया था कि वे समय समय पर अपने स्कूल के बारे में रिपोर्ट भेजें और कक्षाओं को नियमित समय सारणी के अनुसार चलाएं। अब अध्यापन पाठ्य पुस्तकों पर आधारित होगा और विद्यार्थियों की प्रगति को मापने के लिए वार्षिक परीक्षाओं की रूपरेखा तैयार की जाने लगी। विद्यार्थियों से कहा गया कि वे नियमित रूप से शुल्क दें और नियमित रूप से कक्षा में आएं, तय सीट पर बैठें और अनुशासन के नियमों का पालन करें। तो चीज़ें अब पहले से बदलने लगी और लचीली व्यवस्था जो है वो धीरे धीरे कठोर प्रणाली में या कठोर नियमों के अंतर्गत बंधने लगी। नए नियमों पर चलने वाली पाठशालाओं को सरकारी अनुदान मिलने लगे। जो पाठशालाएं नई व्यवस्था के भीतर काम करने को तैयार नहीं थीं उन्हें कोई सरकारी सहायता नहीं दी जाती थी। जिन गुरुओं ने सरकारी निर्देशों का पालन करने की बजाय अपनी स्वतंत्रता बनाई रखी, वे सरकारी सहायता प्राप्त और नियमों से चलने वाली पाठशालाओं के सामने कमज़ोर पड़ने लगे।
इन नए नियमों और दिनचर्या का एक और भी नतीजा हुआ। पहले वाली व्यवस्था में गरीब किसान के बच्चे भी पाठशालाओं में जा सकते थे, क्योंकि उन शालाओं की समय सारणी काफ़ी लचीली होती थी। और नई व्यवस्था और नए नियमों के अनुसार अनुशासन की मांग ये थी कि बच्चे नियमित रूप से स्कूल आएं और अब कटाई के मौसम में भी बच्चों का स्कूल में आना जरूरी था, जबकि उस समय गरीब घर के बच्चे खेतों में काम करने जाया करते थे। अगर कोई बच्चा स्कूल नहीं आ पाता था तो इसे अनुशासनहीनता माना जाता था, यानी बच्चा पढ़ना लिखना नहीं चाहता ऐसा समझा जाता था। राष्ट्रीय शिक्षा की कार्यसूची क्या थी? दोस्तों, केवल अंग्रेज अफसर ही भारत में शिक्षा के बारे में नहीं सोच रहे थे। 19वीं सदी के शुरुआत में भारत के विभिन्न भागों में बहुत सारे विचारक शिक्षा के व्यापक प्रसार की जरूरत पर बल देने लगे। यूरोप में आ रहे बदलावों से प्रभावित होकर कुछ भारतीयों का मानना था कि पश्चिमी शिक्षा भारत का आधुनिकीकरण कर सकती है और उन्होंने अंग्रेजों से आह्वान किया कि वे नए स्कूल, कॉलेज और विश्वविद्यालय खोलें और शिक्षा पर ज़्यादा पैसा खर्च करें। इस दिशा में हुए कुछ प्रयासों के बारे में दोस्तों आप जान सकते हैं कि किस प्रकार से भारतीयों द्वारा प्रयास किए गए शिक्षा के क्षेत्र में। चूँकि बहुत सारे भारतीय पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध थे, इसलिए महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर इस तरह के लोगों में थे। तो पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध जो लोग थे, महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर प्रमुख थे। अंग्रेजी शिक्षा ने हमें गुलाम बना दिया है। दोस्तों, अंग्रेजी शिक्षा ने हमें गुलाम बना दिया है, इस संबंध में जो आ, मान्यता थी ये महात्मा गांधी का विचार था। महात्मा गांधी का कहना था कि औपनिवेशिक शिक्षा ने भारतीयों के मस्तिष्क में हीनता का बोध पैदा कर दिया है। इसके प्रभाव में आकर यहाँ के लोग पश्चिमी सभ्यता को श्रेष्ठतर मानने लगे हैं और अपनी संस्कृति के प्रति उनका गौरव भाव नष्ट हो गया है। महात्मा गांधी ने कहा कि इस शिक्षा में विष भरा है, यह पापपूर्ण है और इसने भारतीयों को दास बना दिया है। इसने लोगों पर प्रभाव डाला है और उनके मुताबिक पश्चिम से अभिभूत, पश्चिम से आने वाली हर चीज़ की प्रशंसा करने वाले, इन संस्थानों में पढ़ने वाले भारतीय ब्रिटिश शासन को पसंद करने लगे थे। महात्मा गांधी एक ऐसी शिक्षा के पक्षधर थे जो भारतीयों के भीतर प्रतिष्ठा और स्वाभिमान का भाव पुनर्जीवित करे और राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान उन्होंने विद्यार्थियों से आह्वान किया कि वे शिक्षा संस्थानों को छोड़ दें और अंग्रेजों को बताएं कि अब वे गुलाम बने रहने के लिए तैयार नहीं हैं। तो गांधी जी का ये मानना था कि अंग्रेजी शिक्षा ने हमें न केवल मानसिक रूप से गुलाम बनाया है, बल्कि हमारे अपने जो प्राचीन गौरव का भाव था उसको भी समाप्त कर दिया है। महात्मा गांधी की दृढ़ मान्यता ये थी दोस्तों कि शिक्षा केवल भारतीय भाषाओं में ही दी जानी चाहिए। उनके मुताबिक अंग्रेजी में दी जा रही शिक्षा भारतीयों को अपाहिज बना रही है और उसने उन्हें अपने सामाजिक परिवेश से काट दिया है, उन्हें अपनी ही भूमि पर अजनबी बना दिया है। उनकी राय में विदेशी भाषा बोलने वाले, स्थानीय संस्कृति से घृणा करने वाले अंग्रेजी शिक्षित भारतीय अपनी जनता से जुड़ने के तौर तरीके भूल गए हैं।
महात्मा गांधी का कहना था कि पश्चिमी शिक्षा मौखिक ज्ञान की बजाय केवल पढ़ने और लिखने पर केंद्रित है। उसमें पाठ्यपुस्तकों पर तो जोर दिया जाता है, लेकिन व्यवहारिक ज्ञान की उपेक्षा की जाती है। गांधी जी का तर्क था कि शिक्षा से व्यक्ति का दिमाग और आत्मा विकसित होनी चाहिए। उनकी राय में केवल साक्षरता यानी पढ़ना और लिखने की क्षमता पा लेना ही शिक्षा नहीं होती है। इसके लिए लोगों को हाथ से काम करना पड़ता है, हुनर सीखना पड़ता है और यह जानना पड़ता है कि विभिन्न चीज़ें किस तरह काम करती हैं। इससे उनका मस्तिष्क और समझने की क्षमता दोनों विकसित होंगे। यहाँ पर देखिए, महात्मा गांधी और कस्तूरबा गांधी शांति निकेतन में रविन्द्रनाथ टैगोर और लड़कियों की एक टोली के साथ बैठे हैं और ये चित्र वर्ष 1940 का है। साक्षरता ही शिक्षा नहीं है। दोस्तों, महात्मा गांधी ने लिखा था कि शिक्षा से मेरा मतलब इस बात से है कि बालक और मनुष्य के देह, मस्तिष्क और भावना के श्रेष्ठ तत्वों को सामने लाया जाए। साक्षरता न तो शिक्षा का अंत है, न ही उसकी शुरुआत। यह तो केवल एक साधन है जिसके जरिए पुरुष और महिलाओं को शिक्षा दी जा सकती है। साक्षरता अपने आप में शिक्षा नहीं होती है। लिहाजा मैं बच्चों को शिक्षित करते हुए सबसे पहले उन्हें कोई उपयोगी हस्तकौशल सिखाऊंगा और उन्हें शुरू से ही कुछ रचने पैदा करने के लिए तैयार करूंगा। मेरा मानना है कि दिमाग और आत्मा का सर्वोच्च विकास इस तरह की शिक्षा में ही संभव है और प्रत्येक हस्तकौशल आज की तरह केवल यांत्रिक ढंग से ही नहीं बल्कि वैज्ञानिक ढंग से पढ़ाया जाना चाहिए, यानी बच्चे को प्रत्येक क्रिया प्रक्रिया के क्यों और किस लिए का पता होना चाहिए। The collected works of Mahatma Gandhi खंड बहत्तर के पृष्ठ उन्यासी से ये उद्धरण लिया गया है। दोस्तों, जैसे जैसे राष्ट्रीय भावना का प्रसार हुआ, कई दूसरे विचारक भी एक ऐसी राष्ट्रीय शिक्षा की प्रणाली के बारे में सोचने लगे जो अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई व्यवस्था से आमूल तौर पर यानी पूरी तरह से भिन्न हो। इसमें देखिए, टैगोर का शांति निकेतन इस क्षेत्र में एक क्रांतिकारी पहल था। शांति निकेतन में एक कक्षा चल रही है, 1930 का दशक है और आसपास का माहौल देखिए, यहाँ चारों तरफ पेड़ और खुली जगह है। दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों ने शांति निकेतन के बारे में सुना है। दोस्तों, इसकी स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा की गई थी। रविन्द्रनाथ टैगोर ने यह संस्था वर्ष 1901 में शुरू की थी और टैगोर जब बच्चे थे तो स्कूल जाने से बहुत चिढ़ते थे। वहाँ उनका दम घुटता था, उन्हें स्कूल का माहौल दमनकारी लगता था। टैगोर को ऐसे लगता था मानो स्कूल कोई जेल हो, क्योंकि वहाँ बच्चे मनचाहा कभी नहीं कर पाते थे। जब दूसरे बच्चे शिक्षक को सुन रहे होते थे, टैगोर का दिमाग कहीं और भटक रहा होता था। कलकत्ता के अपने स्कूल जीवन के अनुभवों ने शिक्षा के बारे में टैगोर के विचारों को काफ़ी प्रभावित किया और जब वे बड़े हुए तो उन्होंने एक ऐसा स्कूल खोलने के बारे में सोचा जहां बच्चे खुश रह सकें, वे मुक्त और रचनाशील हों, वहां वे अपने विचारों और आकांक्षाओं को समझ सकें। और टैगोर को लगता था कि बचपन का समय अपने आप सीखने का समय होना चाहिए। वह अंग्रेज़ों द्वारा स्थापित की गई शिक्षा व्यवस्था के कड़े और बंधनकारी अनुशासन से मुक्त होना चाहिए। शिक्षक कल्पनाशील हों, बच्चों को समझते हों, उनके अंदर उत्सुकता, जानने की चाह विकसित करने में मदद दें। और टैगोर के मुताबिक वर्तमान स्कूल बच्चे की रचनाशीलता, चकित होने के उसके स्वाभाविक गुण को मार देते हैं। टैगोर का मानना था कि सृजनात्मकता शिक्षा को केवल प्राकृतिक परिवेश में ही प्रोत्साहित किया जा सकता है, इसलिए उन्होंने कलकत्ता से 100 किलोमीटर दूर एक ग्रामीण परिवेश में अपना स्कूल खोलने का फैसला किया। उन्हें यह जगह निर्मल शांति से भरी शांति निकेतन दिखाई दी, जहां प्रकृति के साथ जीते हुए बच्चे अपनी स्वाभाविक सृजनात्मक मेधा को और विकसित कर सकते थे। बहुत सारे मामलों में टैगोर और महात्मा गांधी शिक्षा के बारे में कमोबेश एक जैसी राय रखते थे, लेकिन दोनों के बीच कुछ अंतर भी था। गांधी जी पश्चिमी शिक्षा और मशीनी और प्रौद्योगिकी के उपासक उपासना के कट्टर आलोचक थे। टैगोर आधुनिक पश्चिमी सभ्यता और भारतीय परंपरा के श्रेष्ठ तत्वों का सम्मिश्रण करना चाहते थे। उन्होंने शांति निकेतन में कला, संगीत और नृत्य के साथ विज्ञान और प्रौद्योगिकी की शिक्षा पर भी जोर दिया। तो यहाँ पर शिक्षा के संबंध में आप महात्मा गांधी और रविन्द्रनाथ टैगोर के विचारों में अंतर देख सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे लोग इस बारे में सोचने लगे कि एक राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली की रूपरेखा क्या होनी चाहिए। कुछ लोग अंग्रेजों द्वारा स्थापित की गई व्यवस्था में परिवर्तन चाहते थे, क्योंकि उसका मानना था, उनका मानना था कि इसी व्यवस्था को इस तरह फैलाया जाए कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पढ़ने के मौके मिले। इसके विपरीत बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो एक वैकल्पिक व्यवस्था चाहते थे ताकि लोगों को सच्चे अर्थों में राष्ट्रीय संस्कृति की शिक्षा दी जा सके। कौन तय करे कि सच्चे अर्थों में राष्ट्रीय क्या होता है, और इस राष्ट्रीय शिक्षा की बहस स्वतंत्रता के बाद भी जारी रही। देखिए दोस्तों, यहाँ कोयम्बटूर के एक प्रचारक स्कूल में खेल रहे बच्चे हैं। ये बीसवीं सदी के प्रारंभ का चित्र है और उन्नीसवीं सदी के मध्य तक ईसाई प्रचारक और भारतीय सुधारवादी संगठन लड़कियों के लिए स्कूल खोलने लगे थे। यहाँ पर आप बच्चियों को स्कूल प्रांगण में देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो, देसी जनता को सभ्य बनाना, राष्ट्र को शिक्षित करना। अन्यत्र देखिए क्या एक स्पेशल जानकारी या विशेष जानकारी आपको दी गई है, सभ्य करने के लिए शिक्षा। 1870 में शिक्षा अधिनियम लागू होने के तक आमतौर पर पूरी आबादी के लिए व्यापक शिक्षा व्यवस्था नहीं थी। बाल मजदूरी बड़े पैमाने पर थी, इसलिए गरीब अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पाते थे। परिवार चलाने के लिए उनकी आय महत्वपूर्ण थी। स्कूल भी बहुत कम थे। ज़्यादातर स्कूल चर्च या रईसों द्वारा स्थापित किए गए थे। शिक्षा अधिनियम लागू होने के बाद सरकार ने नए स्कूल खोलने शुरू किए और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया। थॉमस अर्नाल्ड उस दौर के सबसे महत्वपूर्ण शैक्षिक विचारकों में से एक थे। वह रग्बी नामक प्राइवेट स्कूल के मुख्य अध्यापक थे। माध्यमिक स्कूल की पाठ्यचर्या में 2000 साल पुरानी ग्रीक और रोमन शास्त्रीय कृतियों के विस्तृत अध्ययन की हिमायत करते हुए उन्होंने कहा था, कि मुझे हमेशा ऐसा प्रतीत हुआ कि हमारे अंग्रेजी स्कूलों में जो अध्ययन क्रम अपनाया जाता है उसके सबसे अच्छी बात यह है कि वह हमारे दिमाग को लगातार अतीत के बारे में सोचने के लिए प्रेरित करता है। हर रोज़ हम भाषाओं, इतिहास और कुछ साल पहले या हजारों साल पहले के विचारों को पढ़ते रहते हैं। अर्नाल्ड का मानना था कि शास्त्रीय कृतियों के अध्ययन से दिमाग अनुशासित होता है और वास्तव में उस काल के ज़्यादातर शिक्षाविदों की मान्यता थी कि इस तरह का अनुशासन बहुत ज़रूरी था, क्योंकि बच्चे स्वाभाविक रूप से असभ्य होते हैं और उन्हें नियंत्रित करना आवश्यक है। सभ्य वयस्क के रूप में विकसित होने के लिए उन्हें मालूम होना चाहिए कि समाज में सही और गलत क्या है और उचित और अनुचित आचरण क्या होता है। शिक्षा, खास तौर से बच्चों के दिमाग को अनुशासित करने वाली शिक्षा का मकसद उन्हें इसी मार्ग पर आगे ले आना था। दोस्तों, आप क्या बता सकते हैं कि इस तरह के विचारों ने इंग्लैंड में गरीबों और उपनिवेशों में देसी जनता की शिक्षा से संबंधित सोच को किस तरह प्रभावित किया होगा? तो जैसा कि आप जानते हैं, हमारे यहाँ जो देसी जनता थी उनके बच्चे महंगे स्कूलों में या अमीरों द्वारा स्थापित स्कूलों में नहीं पढ़ सकते थे। वो कठोर अनुशासन वाली शिक्षा व्यवस्था से भी नहीं जुड़ सकते थे, क्योंकि ऐसे लोगों के अभिभावकों की आय बहुत कम थी और बच्चों को एक निश्चित समय में या निश्चित समय सीमा के अंतर उन्हें अपने खेतों और अन्य आय के साधनों में अपने अभिभावकों का हाथ बटाना पड़ता था। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।